Hello students, good morning all of you. And आज हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करने वाले maths pedagogy. तो जैसा कि आप सभी को स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, मैथ्स का एक क्वेश्चन रखा गया है, बाइलिंगुअल है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर वन क्या बोल रहा है, कक्षा कक्ष में गणित की भाषा विकसित करने के लिए चार चरण इस क्रम में है, ठीक है। और अगर इंग्लिश में देखें, four stages of language development in mathematics classroom in order are, मतलब कि गणित की भाषा को पढ़ाने के लिए या बच्चों में गणित की भाषा को विकसित करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, चार स्टेजेस को फॉलो करना पड़ेगा। अब वो चार स्टेजेस हमें यहाँ पर ऑप्शंस में दे रखी है, हर एक ऑप्शन में आपको चार स्टेजेस दिख रही है, लेकिन हमें क्या करना है, अगर हम लोग ऑप्शंस को देखें तो हमें इनको रीअरेंज करना है, राइट। हमें क्या करना पड़ेगा, इनको रीअरेंज करना पड़ेगा। चलिए, तो सबसे पहले क्या बोला गया है, सबसे पहले ऑप्शन पर चलते हैं। I think question समझ में आ चुका होगा, क्वेश्चन क्या कहने की कोशिश कर रहा है। जो गणित की भाषा है उसको चार चरणों में पढ़ाया जाता है, तो उन चार चरणों को आप क्या करेंगे, रीअरेंज करेंगे। सबसे पहले प्रतिदिन की भाषा, गणितीय परिस्थिति की भाषा, देन गणित की समस्याओं को हल करने की भाषा, देन प्रतीकात्मक भाषा। That mean सबसे पहले आप बच्चों को यदि अगर ऑप्शन नंबर वन को देखें तो प्रतिदिन की भाषा पढ़ाएंगे, मतलब इन जनरल मैथ से कनेक्ट करने की कोशिश करेंगे। मैथमेटाइज सिचुएशन लैंग्वेज, मतलब एक सिचुएशन बनाकर पढ़ाने की कोशिश करेंगे। Language of mathematics problem solving, problem solving में आप मैथ्स भाषा का प्रयोग करेंगे इस तरीके से, और एट the last आप सिंबॉलिक प्रतीकात्मक भाषा का प्रयोग करेंगे। सेकेंड नंबर का ऑप्शन क्या बोल रहा है, प्रतिदिन की भाषा, गणित की समस्याओं को हल करने की भाषा, गणितीय परिस्थितियों की भाषा और एट the last आप प्रतीकात्मक भाषा का प्रयोग करेंगे। थर्ड ऑप्शन है प्रतिदिन की भाषा, एवरीडे लैंग्वेज, गणित की समस्याओं को हल करने की भाषा, फिर आप प्रतीकात्मक भाषा का प्रयोग करेंगे और उसके बाद आप परिस्थितियां बनाएंगे, है ना, जैसे परिस्थितियां that mean situation आप क्रिएट करेंगे और बच्चों को वो लैंग्वेज समझाने की कोशिश करेंगे। ऑप्शन नंबर डी प्रतिदिन की भाषा है, प्रतीकात्मक भाषा, उसके बाद उसके बाद गणित की समस्याओं को हल करने की भाषा और गणितीय परिस्थिति की भाषा, ठीक है। अगर कोई भी कंफ्यूजन हो रहा है तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर थ्योरी से थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं, थ्योरी हमें क्या बोल रही है, उसके बाद वापस से हम लोग क्वेश्चन पर आ जाएंगे, ठीक है। तो चारों स्टेजेस जो है उनको समझते हैं। देखो, सबसे पहले जो बताया गया है कि गणित है क्या, तो गणित एक मानव निर्मित अच्छी तरीके से अनुशासित विषय है, मतलब मानव निर्मित विषय जो आप सिंबल्स वगैरह देखते हैं, प्लस माइनस हो गया, इंटू हो गया, तो ये सब क्या है, गणित की अपनी आप में एक भाषा है जो अमूर्त अवधारणा और चीज़ों से संबंधित है, सब कल्पनात्मक चीज़ें। मतलब अगर कोई ऐसा बंदा जिसको मैथ समझ में नहीं आती, अगर मैं उसके सामने ये बोल दूं कि आप इन दोनों को जोड़ो या आप इन दोनों को घटाओ या फिर मैं ऐसे सिंबल बनाकर उनको दे दूं, तो उनको शायद ये चीज़ समझ में नहीं आएगी, क्योंकि अगर उन्होंने गणित पढ़ी होगी या जिसको आप ये बता रहे हैं उनको गणित का नॉलेज होगा तो वो समझ पाएंगे, है ना। या फिर उन्होंने इन जनरल इन बातों को सुना होगा इस तरीके से, तो उनको मैथ समझ में आएगी, अंटिल ये चीज़ें उनको समझ में नहीं आएगी। प्रकृति के काम और जीवन की जटिल समस्याओं की उचित समझ में लोगों की मदद करने के लिए इसकी अपने आप में एक भाषा है, अपने उपकरण है और इसको संचालन करने का अपना एक तरीका है। ठीक है, तो ये गणित की इन जनरल डेफिनेशन हो गई कि गणित क्या है। अपने आप में एक अच्छी तरीके से मानव निर्मित अनुशासित विषय है जो अमूर्त अवधारणाओं से, कल्पनात्मक चिंतन से, सब कुछ चीज़ें जो है हम लोग बोल सकते हैं ना कि कल्पनात्मक है यहाँ पर, है ना, कोई रियलिटी से उनका कनेक्शन नहीं है। अब इसको क्या करेंगे हम लोग अपने दिन प्रतिदिन की समस्याओं को सॉल्व करने के लिए, सुलझाने के लिए इसका प्रयोग करेंगे। किसका? ganit ki bhasha का। ठीक है, अब जो स्टेप्स फॉलो की जाती है, मतलब अगर आपको गणित समझना है तो यहाँ पर चार स्टेजेस को फॉलो करना पड़ता है। अब वो कौन कौन सी चार स्टेजेस है, सबसे पहले नंबर पर देखते हैं दैनिक जीवन में प्रयुक्त भाषा, एवरीडे लैंग्वेज। यह चरण दैनिक जीवन में प्रयुक्त भाषा से शुरू होता है जो स्वाभाविक रूप से सामाजिक संपर्क के माध्यम से हासिल की जाती है। गणितीय भाषा दैनिक जीवन में प्रयुक्त भाषा के समान होती है, लेकिन दैनिक जीवन में प्रयुक्त भाषा में मौजूद गणितीय अवधारणा को स्पष्ट करती है। जैसे कि अभी हमने बताया कि कोई ऐसा बंदा जो पढ़ा लिखा नहीं है या उसको गणित का नॉलेज नहीं है, तो हम क्या करेंगे, बहुत सिंपल तरीके से यहाँ पर स्टार्टिंग करेंगे। हम लोग उनको बताएंगे कि जैसे यहाँ पर जो है चार लोग खड़े हुए हैं, अगर पांच लोग और आ जाए, मतलब हम लोग क्या कर रहे हैं, इनको जोड़ रहे हैं, मतलब बिल्कुल उनकी उनको आप एक काम करो, आप इसको ऐसे कंसीडर करो कि हम लोग यहाँ पर किसी ऐसे बंदे को मैथ सिखाने की कोशिश करें जिसने अभी तक कुछ नहीं सीखा या वो गणित का ग भी नहीं जानता है। ठीक है, तो मैं उनको समझाने की कोशिश कर रही हूँ, तो मैं क्या कर रही हूँ, उनकी रियल लाइफ से जो है कुछ चीज़ें लेकर मैथ्स में लेकर जा रही हूँ उनको कि जैसे आप चार हो, अब आप पांच और लोग मिल गए, मतलब ये दोनों क्या होंगे, जुड़ जाएंगे। That means हम लोग जोड़ करने की बात कर रहे हैं। तो मैं क्या कर रही हूँ, रियल लाइफ में मैथ्स को लेकर जा रही हूँ, है ना, मतलब उनको बता रही हूँ कि ये जो आप बात कर रहे हैं ये किससे कनेक्टेड है, मैथ्स से, या गणितीय अवधारणाओं की उनको स्पष्ट करने की कोशिश कर रही हूँ, है ना। तो दैनिक जीवन में प्रयुक्त भाषा, क्योंकि ये चीज़ें हमें क्या करनी है, फिर बच्चों के ऊपर अप्लाई करनी है, समझ रहे हो आप। मतलब जब छोटे बच्चे होंगे, जब हम लोग उनको ये चीज़ें सिखा रहे होंगे तो हमें क्या करना पड़ेगा, डायरेक्टली मैथ्स के फॉर्मूलाज नहीं पढ़ाने, थ्योरी उनको नहीं पढ़ानी, हमें उनकी जो रियल लाइफ है वहाँ से कनेक्ट करते हुए उनको मैथ्स पढ़ाने की कोशिश करनी होगी। तो गणित को पढ़ाने का सबसे पहला स्टेप क्या होता है, एवरीडे लैंग्वेज, जो दिन प्रतिदिन की भाषा है उसमें आप मैथ्स को लेकर आइए। ओके, चलिए सेकंड नंबर का जो पॉइंट है, सेकंड नंबर पर है गणितीय स्थिति भाषा, मैथमेटाइज्ड सिचुएशन लैंग्वेज। अब ये क्या कह रहा है, गणित में भाषा शिक्षार्थियों के लिए इसे और अधिक वास्तविक बनाने के लिए एक आवश्यक घटक है और यह उस संदर्भ के माध्यम से किया जा सकता है जिसमें गणित पढ़ाया जाता है। अब आप बच्चों को क्या करिए, गणित पढ़ाने की कोशिश करिए, उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी दीजिए, ऐसे कुछ सिचुएशन क्रिएट करिए, या इस तरीके से हम लोग एक माहौल बना सकते हैं।
इस स्तर पर छात्र भाषा के माध्यम से गणित के बारे में सोच सकता है, बात कर सकता है और इस तरह वास्तविक जीवन की स्थितियों के लिए गणित की प्रासंगिकता और अनुप्रयोग को सुगम बनाया जा सकता है। जैसे बच्चों के अंदर वो जो मैथ्स का फियर होता है ना कि गणित बहुत खतरनाक होती है, समझ में नहीं आती है, तो वो चीज़ें यहाँ पर हमें क्या करनी है, जैसे कि हम लोग देखें तो सबसे पहले बच्चों के अंदर जो गणित का भूत है उसको हटाने की कोशिश करनी पड़ती है। तो हमने पहला पॉइंट तो देखा कि एवरीडे लैंग्वेज से उसको कनेक्ट करिए और ऐसी सिचुएशन बनाइए जहाँ पर बच्चा क्या करे, गणित के जो जितने भी कॉन्सेप्ट वगैरह हैं या नॉर्मल बेसिक कॉन्सेप्ट भी है उनको लगाने की कोशिश करें, क्योंकि आप देखेंगे कि बिना गणित के कुछ भी चीज़ पॉसिबल नहीं है। मतलब कहीं ना कहीं हर दिन आप कितनी ही जगह मैथ्स लगाते हैं, कुछ भी चीज़ जोड़ रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो डेफिनेटली आप मैथ्स वगैरह का प्रयोग करते ही हैं, है ना। तो मैथमेटाइज्ड सिचुएशन लैंग्वेज, हम क्या करेंगे, ऐसी सिचुएशन, ऐसी परिस्थितियाँ यहाँ पर क्रिएट करेंगे जहाँ पर बच्चा इन जनरल इन चीज़ों को अप्लाई कर पाए। ठीक है, पहले हमने क्या करा, उसके दैनिक जीवन में मैथ्स को लेकर गए, है ना। अब यहाँ पर हम लोग सिचुएशन क्रिएट करें जहाँ पर बच्चा खुद से अपना क्या दे, इनपुट दे। ओके, दो कंडीशन क्लियर हो गई। तीसरा, गणित की समस्या हल करने की भाषा, language of mathematical problem solving. अब ये क्या कहने की कोशिश कर रहा है, समस्या में प्रयुक्त भाषा अक्सर गणित करने के लिए आवश्यकता से बहुत अधिक जटिल हो जाती है। इस स्तर पर शब्द समस्या में स्थिति का वर्णन करने के लिए भाषा का प्रयोग किया जाता है। उन्हें गणितीय संक्रियाओं को स्थिति से जोड़ने में कठिनाई होगी। जैसे एक आप एग्जाम्पल ले लो कि मैं जब बच्चों को मैथ्स पढ़ा रही हूँ, उनको बेसिक चीज़ें पता चल गई क्योंकि दो सिचुएशन या दो कंडीशन जो है हम लोग ऑलरेडी यहाँ पर अप्लाई कर चुके हैं। अब जब हम तीसरे पर आए, पहले हमने क्या किया, दैनिक जीवन से कनेक्ट किया, एवरीडे लाइफ से कनेक्ट किया, दूसरी बार हमने सिचुएशन कुछ इस तरीके से बनाई। अब तीसरा बच्चा जब धीरे धीरे आगे अगली स्टेप पर आएगा, थर्ड स्टेप पर आएगा, तो डेफिनेटली मैथ्स के थोड़े नए नए कॉन्सेप्ट वो सीखेगा, लाइक ट्रिग्नोमेट्री को सीखेगा, बहुत सारी चीज़ें वो सीखेगा। तो डेफिनेटली ये सारी चीज़ें जो क्या होगी उसके लिए थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स होगी, थोड़ी सी जटिल होगी। तो इसके लिए क्या करेंगे हम लोग, भाषा का प्रयोग करेंगे। भाषा इन द सेंस कि मैथ्स की जो अपने आप में लैंग्वेज है, आप उसका प्रयोग करते हुए क्या करिए, बच्चों को समझाने की कोशिश करिए, है ना। तो गणित की समस्या हल करने की भाषा अपने आप में एक लैंग्वेज है, आप उसके थ्रू बच्चों को यहाँ पर समझाने की गणितीय संक्रिया, जितनी भी चीज़ें गणितीय संक्रिया मतलब जितनी भी प्लस माइनस इंटू डिवाइड जितनी भी चीज़ें होती है, गणितीय संक्रियाएँ जितनी भी होती है, उनको यहाँ पर स्थिति से जोड़ेंगे, उनको समझाएंगे कि इसका आप इस तरीके से प्रयोग कर सकते हैं। बेसिकली आप क्या करेंगे, लैंग्वेज का यहाँ पर, भाषा का यहाँ पर प्रयोग करेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर, जो पॉइंट नंबर फोर है, स्टेज नंबर फोर है, उसको देख लेते हैं। सिंबॉलिक लैंग्वेज सबसे लास्ट क्या होती है, अब आप क्या करेंगे, सिंबल्स के थ्रू पढ़ाने की यहाँ पर कोशिश करेंगे। तो इस स्तर पर शिक्षार्थी उन प्रतीकों को सीखता है जो कि गणित में प्रयुक्त होते हैं। मतलब तीन स्टेज फॉलो करने के बाद अब आप क्या करेंगे, उनको ये समझाएंगे कि तुम ये जो चीज़ें कर रहे हो रियल लाइफ में, जो आप मार्केट से कोई भी सामान लेकर आते हो, है ना, दुकानदार को आप इतना पैसा देते हो, वो आपको रिटर्न देता है, तो बेसिकली ये चीज़ें है क्या, है ना। तो उनको प्रतीकों के माध्यम से समझाने की कोशिश करेंगे कि गणित को प्रतीकों में, गणित की प्रकृति में प्रतीकात्मक के रूप में इसको देखा जाता है और इस प्रकार दूसरी या तीसरी भाषा बोलने वाले द्वारा इसकी समझ में बाधा नहीं आती है। एग्जाम्पल के थ्रू समझ लेंगे कि ये क्या कहने की कोशिश कर रहा है। गणित की भाषा तब बच्चे को इस तथ्य को मौखिक रूप में बताने की अनुमति देती है कि उसे अपने पास मौजूदा धन, जैसे कि एक एग्जाम्पल ही मैंने यहाँ पर लिया है, मान लो कोई एक बच्चा है उसके पास पंद्रह डॉलर है या फिर पंद्रह रुपये मान लो हमारी लैंग्वेज में, उसके पास पंद्रह रुपये हैं। अब मुझे इसको बोलना है कि यहाँ पर अगर आप एक एग्जांपल ले लो कि आप डॉल खरीद रहे हो, जैसे यहाँ पर मेंशन भी किया गया है कि आपको एक डॉल चाहिए, बच्चा आया कि मुझे डॉल चाहिए, मुझे ये गुड़िया चाहिए, ठीक है, तो मैं उसको बोलूँगी कि डॉल तो यहाँ पर कितने रुपए की है, ट्वेंटी रुपीज़ की है, है ना। तो मेरे को उस बच्चे को समझाना पड़ेगा कि डॉल जो है ट्वेंटी रुपीज़ की है, तुम्हारे पास ओनली फिफ्टी रुपीज़ है, है ना, तो तुम्हें क्या करना पड़ेगा, कुछ और पैसे लेकर आने पड़ेंगे। तो बच्चा अपना दिमाग लगाएगा कि मैं कितने पैसे और लेकर आऊँ ताकि मुझे डॉल मिल जाए, दुकानदार जो है मुझे यहाँ पर डॉल दे दे, मतलब उसको एक अज्ञात राशि, मतलब एक अननोन फैक्टर हम लोग यहाँ पर मान लेंगे। अगर मैथ्स की टर्म्स में अगर बच्चा सॉल्व करता है तो वो ऐसे देखेगा कि बीस की है, मेरे पास ओनली पंद्रह है, मतलब मुझे पाँच रुपये और लेकर आना है, तो ये वो वहाँ मैथ्स की कैलकुलेशन करने नहीं बैठेगा, किस में करेगा, अपने दिमाग में करेगा। तो इसी चीज़ को हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, मैथमेटिकल फॉर्मेट में प्रस्तुत करते हैं, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पर बताई गई है। प्रतीकात्मक भाषा मतलब हमने एक एक्स यहाँ पर कंसीडर कर लिया। इस प्रक्रिया में प्रत्येक चरण में गणित की भाषा को अधिक सचेत रूप से पढ़ाया जाता है और सीखा जाना चाहिए, है ना। अगर ये चीज़ प्रयोग नहीं की गई तो आगे देखो, ये तो बिल्कुल एक बेसिक सा एग्जाम्पल था, आगे जाकर इन बहुत सारी जो कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें होती है उनको समझने में बच्चे के दिक्कत हो सकती है। तो हमने बहुत एक जनरल सा एग्जाम्पल लिया था, आगे बहुत सारी मैथ्स में कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम्स आती है जिनको सॉल्व करने के लिए हम लोगों को सिम्बॉलिक लैंग्वेज का प्रयोग करना पड़ता है। जस्ट हम लोग कंसीडर करते ही हैं कि हमने अज्यूम कर लिया कि एक्स हम लोग यहाँ पर मानकर सारी वैल्यूज़ को फाइंड आउट कर लेते हैं। तो ये वाली चीज़, तो शुरुआत कहाँ से होती है, एवरीडे लाइफ से, कि एवरीडे लाइफ से आप मतलब इन जनरल आप बच्चों से बातचीत करिए, है ना, उनको मैथ्स से कनेक्ट करिए, ठीक है। एवरीडे लैंग्वेज हो गई। उसके बाद मैथमेटाइज सिचुएशन लैंग्वेज हो गई, गणितीय स्थिति भाषा का प्रयोग करिए, है ना, कि गणित से थोड़ा बहुत उनको जोड़कर बताइए कि तुम ये जो सीख रहे हो ये गणित से कनेक्टेड है। अब धीरे धीरे क्या होगा कि जब बच्चा आगे पढ़ता जाएगा तो डेफिनेटली मैथ्स थोड़ा समझना उसके लिए कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, उसको भाषा के थ्रू समझाने की कोशिश करेंगे, है ना। तो ये हमने मैथमेटिकल प्रॉब्लम के लिए लैंग्वेज की बात कर ली। उसके बाद सिंबॉलिक लैंग्वेज है, उसके बाद जितने भी प्रतीक वगैरह हैं उनको सिखाने की आप कोशिश करेंगे। चार चीज़ें होती है, चार स्टेप होती है। अब क्वेश्चन पर आते हैं जिसके लिए हमने ये सारी चीज़ें सीखी है। क्वेश्चन क्या है कि आप इनको क्या करिए, चारों स्टेजेस को अरेंज करिए। तो हमने देखा कि शुरुआत कहाँ से होती है, एवरीडे लैंग्वेज से होती है। अब क्वेश्चन को सॉल्व करने का भी एक तरीका होता है कि आप यहाँ पर देख लीजिए, कम समय में सॉल्व करना है तो आप ये देख लीजिए कि जहाँ पर स्टार्टिंग दे रखी है और स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक बढ़ते जाइए, चारों ऑप्शन को देखते जाइए, आप ये भी कर सकते हैं। इसमें क्या हो गए, ऑप्शन कट होना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन अभी यहाँ पर आप देखें तो हर एक में स्टार्टिंग कहाँ से दे रखी है, एवरीडे लैंग्वेज से दे रखी है, प्रतिदिन की भाषा से दे रखी है, मतलब अभी कोई भी ऑप्शन आपका कट नहीं होगा, है ना। तो प्रतिदिन की भाषा हो गई।
उसके बाद हमने देखा था कि आप सिचुएशन क्रिएट करिए, परिस्थितियाँ बनाइए, तो ये हमने परिस्थितियाँ बना दी या मैथमेटाइज सिचुएशन लैंग्वेज कर दिया, है ना। फिर गणित की समस्याओं को हल करने की भाषा, है ना, हमने यहाँ पर क्या किया, भाषा का प्रयोग किया और उसके बाद हमने क्या करा, बच्चों को सिंबॉलिक नॉलेज यहाँ पर दे दी, सिंबॉलिक लैंग्वेज की बात कर ली, प्रतीकात्मक भाषा की बात कर ली। That means option number one यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा। मतलब इसी ने क्या कर रखा है, सही तरीके से यहाँ पर इसको अरेंज कर रखा है। सेकेंड ऑप्शन में क्या था, प्रतिदिन की भाषा बिल्कुल सही था। गणित की समस्याओं को हल करने की भाषा जो कि हमारा थर्ड नंबर पर है। पहले एटलीस्ट सिचुएशन तो क्रिएट करिए, पहले एवरीडे लैंग्वेज, फिर आप सिचुएशन क्रिएट करेंगे। सिचुएशन क्रिएट करने के बाद जब आप क्या करेंगे, यहाँ पर जो बच्चों को समझने में दिक्कत आ रही है उससे आप कनेक्ट करेंगे, मतलब समस्याओं को हल करने के लिए भाषा का प्रयोग करेंगे और एट द लास्ट आप प्रतीकात्मक भाषा का प्रयोग करेंगे। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। ओके, तो आज हमने ये क्वेश्चन समझा। आई थिंक आपको ये थ्योरी पूरे अच्छे तरीके से समझ में आ गई होगी। मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट सेशन में। Thanks for watching.